दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा stop and wait ARQ protocol के बारे में। पूरे Computer Networks में अगर सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट बनाई जाए तो शायद उसमें ये टॉपिक अपनी जगह बनाएगा। यहाँ पर डिटेल में पहले समझेंगे बेसिकली प्रॉब्लम है क्या, जिस प्रॉब्लम को ये प्रोटोकॉल सॉल्व करने की कोशिश करता है, then solution पे डिटेल तरीके से बात करूंगा, जो जो भी फीचर्स, जो जो भी फंक्शनैलिटीज इसके अंदर हैं। उसके बाद न्यूमेरिकल एनालिसिस, because यहाँ से सर न्यूमेरिकल आता है, फिर चाहे वो आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम्स हो, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स हो, तो वो न्यूमेरिकल कैसे समझना है, कौन सा डेटा आमतौर पे गिवन होता है, कैसे सॉल्व करते हैं, पूरा फार्मूला डेरिवेशन तक सब कुछ कंप्लीट करूंगा। तो stop and wait के ऊपर ये पहली और आखिरी वीडियो होने वाली है। पूरी वीडियो मैं शानदार तरीके से पूरा कंटेंट कवर करूंगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले समझते हैं कि इसको stop and wait ये नाम आखिर मिला क्यों। देखो, अब बेसिक आइडिया क्या है कि जब कम्युनिकेशन होगा, एक हमारे पास सेंडर है जिसके पास मान लीजिए सब पैकेट्स हैं, है ना, पैकेट P1, packet P2, या डेटा लिंक लेयर में बात कर रहा हूँ तो फ्रेम बोल सकता हूँ, पैकेट P3 like this, और उसी तरह रिसीवर है। एक एक बार में एक एक फ्रेम, एक एक पैकेट हम भेजने वाले हैं और रिसीवर उसको रिसीव करके हमें एक्नॉलेज करेगा। अब यहाँ पे देखो तीन पार्टी इन्वॉल्व है, एक हमारे पास सेंडर है, एक हमारे पास रिसीवर है और एक ऑब्वियसली ट्रांसमिशन मीडियम है जो इसको कैरी करेगा। डेटा लिंक लेयर में sliding window protocol की अगर बात करूं तो सबसे पहले हमें यहाँ पे किसके बारे में सोचना है, वो सोचना है रिसीवर के बारे में। एक प्रॉब्लम क्या है, सेंडर हो सकता है ज़्यादा कैपेसिटी रखता हो, आमतौर पे सर्वर है जो हैवी ट्रांसमिशन करते हैं, ट्रांसमिशन मीडियम भी कैपेबल है, लेकिन जो हमारा रिसीवर है वो कैपेबल नहीं है। तो stop and wait क्या करता है, पहले देखता है कि यार ये ओवरवेल्म्ड ना हो जाए, ऐसा ना हो कि उम्मीद से ज़्यादा डेटा हम इसको ट्रांसफर करें, ये उसको डिस्कार्ड करे या मैनेज नहीं कर पाए, हमें रीट्रांसमिट करना पड़े। तो stop and wait पहली प्रॉब्लम जो सॉल्व करता है बहुत साधारण तरीके से, वो क्या कहता है, वो कहता है मैं एक बार में सिर्फ एक फ्रेम भेजने वाला हूँ, only one at a time. मैं पूरा फ्रेम भेज दूंगा, आप इसको रिसीव करिए, आप इसको प्रोसेस करिए, और उसके बाद जब आप मुझे एक्नॉलेजमेंट भेज देंगे, when you send me the acknowledgement only then I am going to send the next frame, as simple as that. इसलिए तो इसका नाम है stop and wait. तो इसका मतलब क्या हुआ, एक फ्रेम भेजने के बाद आपको दूसरा फ्रेम भेजना है क्या? जी नहीं, आपको स्टॉप हो जाना है, रुक जाना और वेट करना है। किसका वेट करना है? एक्नॉलेजमेंट का वेट करना है। अगर एक्नॉलेजमेंट आ गया then everything is okay, अगर एक्नॉलेजमेंट नहीं आया, नाम पढ़िए पूरा, stop and wait, automatic repeat request. अब होगा क्या, अभी समझाता हूँ कैसे। तो जब मैं एक पैकेट भेजूंगा उसका एक कॉपी मेरे पास पहले से रखूंगा और मैं एक टाइमर चालू कर दूंगा घड़ी देख के कि यार मेरे हिसाब से भी बताऊंगा वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, बट मेरे हिसाब से मान लीजिए 10 मिनट का टाइम था जिसमें एक्नॉलेजमेंट आ जाना चाहिए। अगर 10 मिनट के अंदर एक्नॉलेजमेंट आ जाता है या उससे पहले आ जाता है, वेल एंड गुड, जो ट्रांसमिशन था वो सक्सेसफुल हुआ। बट अगर within a time span acknowledgement नहीं आता, इसका मतलब there is some problem, कुछ प्रॉब्लम हो गया है और टाइमर मेरा एक्सपायर हो गया है, तो अब मैं दोबारा से रीट्रांसमिट करने वाला हूं। इस बात को समझ पा रहे हैं? तो ऑटोमेटिक रिपीट रिक्वेस्ट यानी कि रिसीवर को अलग से बोलने की जरूरत नहीं। जैसे मैं एग्जांपल कोट करता हूं, ये पैकेट आपने भेजा, यहाँ पे बहुत सारे एरर कंट्रोल मैकेनिज्म भी है। रिसीवर ने जब इस पैकेट को समझा, उसको समझ आया कि इसके अंदर कुछ प्रॉब्लम है, उसने इस पैकेट को डिस्कार्ड कर दिया, this some kind of an error. क्या रिसीवर अलग से बताने वाला है? नहीं, रिसीवर चुप बैठने वाला है, क्योंकि रिसीवर को पता है कि कुछ समय के बाद होगा क्या, सेंडर का टाइमर एक्सपायर होगा, एक्सपायर होगा, एक्नॉलेजमेंट में भेज नहीं रहा तो ऑब्वियसली वो खुद में खुद ही रीट्रांसमिट कर देगा, वो मान लेगा there something wrong. ऐसा भी तो हो सकता है पैकेट पहुंचे ही ना। देखिए मैं आपको अलग अलग सिनेरियो बता रहा हूँ। हो सकता है पैकेट पहुंचे ही ना, पैकेट रास्ते में ही डिस्कार्ड हो जाए, नेटवर्क में लॉस्ट हो सकता है। उस केस में ऑब्वियसली इसका टाइमर एक्सपायर होगा, ये कुछ टाइम के बाद रीट्रांसमिट करेगा। हो सकता है पैकेट पहुंचे लेकिन पैकेट करप्ट हो जाए, उसमें कुछ एरर हो, उस केस में भी रिसीवर कुछ नहीं बोलेगा, टाइमर एक्सपायर होगा, रीट्रांसमिट करेगा। हो सकता है पैकेट पहुंचे, सही पहुंचे, रिसीवर अच्छे से मैनेज भी करे, प्रोसेस करने के बाद एक्नॉलेजमेंट भी भेजे, बट एक्नॉलेजमेंट कहीं लॉस हो जाए, उस केस में भी सेंडर का टाइमर एक्सपायर होगा, टाइमर एक्सपायर होने के बाद वो रीट्रांसमिट करेगा। तो इस नाम को सबसे पहले मैं जस्टिफाई करना चाहता था, मेरे ख्याल से बात समझ आई होगी। stop and wait क्यों बोला? क्योंकि सेंडर एक फ्रेम भेजने के बाद वेट करेगा, उसके बाद जब उसका एक्नॉलेजमेंट आ जाएगा तो आगे बढ़ेगा। ऑटोमेटिक रिपीट, रिपीट रिक्वेस्ट क्यों भेजा? क्योंकि रिसीवर अलग से कुछ नहीं बोलेगा। यस, अगर एक्नॉलेजमेंट नहीं आया तो मान लो कुछ गड़बड़ हो गया, हमको नहीं पता एग्जैक्टली प्रॉब्लम हुई क्या है, भाई फ्रेम लॉस हुआ, आप अभी ओके नहीं थे या क्या इशू है, बात समझ आ रही है। लेकिन ऑब्वियसली टाइमर एक्सपायर होने के बाद मैं रीट्रांसमिट करूंगा। It's like this कि मैं एज अ टीचर क्लास में पढ़ा रहा हूं, मैंने कोई बात समझाई और बच्चों ने एक्नॉलेजमेंट नहीं भेजा, ये नहीं बोल रहा समझ नहीं आया, बस चुप बैठे हुए हैं। मैं एक बार बोलूंगा, एक दो मिनट वेट करूंगा, अगर किसी ने कुछ भी रिप्लाई नहीं किया तो मुझे मानना पड़ेगा यार इनको समझ आ नहीं रहा, मैं दोबारा से बताता हूँ, like this technique. Yes, so that is how this idea works. अब आ जाते हैं अगले लॉजिक पे, सीक्वेंस नंबर की इसकी क्या कहानी और कैसे उस बात को समझेंगे। देखो यहाँ पर एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक बहुत सारे पैकेट्स हैं, है ना। लेकिन आप समझो एक बार में सिर्फ एक ही पैकेट मार्केट में है, है ना, और दूसरा पैकेट अभी लाइन में। फॉर एग्जाम्पल मैंने भेजा पैकेट नंबर जीरो, मुझे समझाने की जरूरत नहीं, हम तो सी एस I T वाले सर जीरो से ही गेम स्टार्ट करते हैं। तो मान लीजिए पी वन पैकेट ऊपर वाले के हिसाब से था, हमने इस पैकेट का एक नंबर लगाया जीरो कि भैया हमारे हिसाब से पैकेट नंबर जीरो, हमने पैकेट नंबर जीरो भेज दिया। मान लेते हैं कि पैकेट नंबर जीरो सब कुछ प्रॉपरली सही से चला गया। अब नेटवर्क में एक कायदा है, एक, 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 क्या बोलूँ, एक सिंपल रूल है जो हम आगे तक फॉलो करेंगे। कभी भी करंट पैकेट को एक्नॉलेज नहीं करते, अगला मांग के एक्नॉलेज करते हैं। यानी कि जैसे ही आप जीरो सही से पहुंचा देंगे, रिसीवर ये नहीं बोलेगा जीरो पहुंच गया, रिसीवर एक्नॉलेजमेंट में क्या बोलेगा, acknowledgement for packet number one. अभी अगला मांग रहा है तो अगला मांग रहा है, इसका मतलब जीरो की कहानी पूरी हो गई। अब जैसे इसने मुझसे एक्नॉलेजमेंट वन दिया, मैं समझ गया कि ठीक है यार, अब पहले का नंबर ज़ीरो है तो अगले का नंबर वन लिख देता हूँ। मैंने इसको भेज दिया, यही फ्रेम नंबर वन और पैकेट नंबर वन, आप जो चाहे वो बोल सकते हैं, है ना। अब ये फिर अगला मांगेगा। अब मैं आपको एक बात समझा रहा हूँ, ज़ीरो के बाद वन तक जब मैं पहुंचा तो क्या पुराने ज़ीरो की आइडिया पूरा खत्म हो चुका है? हाँ, क्योंकि मैं भी क्लियर हूँ, मैंने उसकी कॉपी भी हटा दी, एक्नॉलेजमेंट आ गया, मैं समझ गया कि डेटा पहुंच गया है। रिसीवर क्योंकि ऑलरेडी वन के लिए मांग चुका है तो अब रिसीवर वन एक्सपेक्ट कर रहा है। तो क्या हम दोबारा से ये one two three four five six आगे चलाता जाऊं या फिर मैं दोबारा से ज़ीरो रख सकता हूं? stop and wait में क्योंकि मार्केट में एक बार में एक ही फ्रेम है, मैं सर इसका नंबर दोबारा ज़ीरो रख सकता हूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आने वाले जो Sliding Window protocol के वर्जन से उसमें ऐसा नहीं हो सकता, बट यहाँ पर ऐसा हो सकता है। क्योंकि ये मैं क्यों बचाना चाह रहा हूँ, क्यों three three four five six पे नहीं जाना चाह रहा है यार, इनके अंदर मेरे को सीक्वेंस नंबर लिखना पड़ता है, इसका नंबर क्या है, है ना। अब आप जानते हो सी एस I T के स्टूडेंट हो, ज़ीरो वन टू थ्री अगर मैं चार सीक्वेंस नंबर लूंगा तो दो बिट में आएगा ना, बाइनरी में ज़्यादा स्पेस लगेगा। लेकिन अगर zero one zero one alternate तरह से चल रहा है, एक ही बिट में काम हो रहा है तो स्पेस कम लगेगा, एफिशिएंसी ज़्यादा होगी, भला इससे बेहतर और क्या चीज़ हो सकती है, इजंट it. तो इस तरह से zero one zero one zero one alternate में नंबर चलाता जाता हूँ और ज़ीरो के बाद वन, वन के बाद ज़ीरो, लेकिन ये पैकेट सब नए हैं। इसको Sliding Window protocol क्यों कहते हैं? एक तरह का मान लीजिए, हालांकि stop and wait में तो इस बात को कोई खास हम रियलाइजेशन कर भी नहीं पाते, लेकिन एक तरह का ये ये स्लाइडिंग विंडो है, ये विंडो स्लाइड होता जा रहा है। Sliding Window यानी कि वो फ्रेम जिन पर अभी मैं कॉन्सेंट्रेट कर रहा हूँ, जिन पर गौर कर रहा हूँ। फिलहाल सेंडर रिसीवर दोनों एक एक पे ही गौर करते हैं क्योंकि बहुत सिंपल वर्जन है। मैं एक बार भेज रहा हूँ और फिर मैं उसी के एक्नॉलेजमेंट का वेट कर रहा हूँ। तो ये बेसिक कहानी, ये सब अलग अलग वही वेरिएशन दिखाने की कोशिश की गई है। ये सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर समझा दी कि क्या मैकेनिज्म है, सीक्वेंस नंबर की क्या क्या नहीं, एवरीथिंग is done. Now अगली बात, अब आ जाते हैं इसकी एफिशिएंसी वाले एनालिसिस पे, because exam में क्या पूछता है सर, एग्जाम में न्यूमेरिकल पूछता है, बात तो सर समझ आ जाती है, वो न्यूमेरिकल नहीं समझ आ रहा होता। मैं एक एक करके समझाता हूँ। ट्रांसमिशन डिले और प्रोपोगेशन डिले, ये पहले समझना ज़रूरी है कि ट्रांसमिशन डिले जिस रेट से आप बैंडविड्थ यूज़ कर रहे हैं पैकेट को ट्रांसमिशन करने में, यानी कि एक तरीके से कंप्यूटर से लाइन पे लाने में, मीडियम पे लाने में कितना टाइम लगेगा। प्रोपोगेशन वही डिस्टेंस और स्पीड वाली कहानी है, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक जाने में कितना टाइम लगेगा। इस पे ऑलरेडी मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, आप प्लेलिस्ट में ऊपर जाके देखेंगे तो आपको मिलेगी। फिलहाल ये मैं मान के चल रहा हूँ कि ट्रांसमिशन प्रोपोगेशन डिले आपको पता है। अब आगे बढ़ता हूँ और सीधे आता हूँ यहाँ पे। हमें टोटल टाइम कैलकुलेट करना है ना, एफिशिएंसी देखनी है, एक एक करके देखते हैं। देखो हमने पहले देखते हैं, हमने पैकेट भेजा, अब पैकेट को लाइन पे उतारने में हमें कितना टाइम लगेगा, transmission time for the data packet या फॉर द फ्रेम, है ना, which is again length of the packet by the bandwidth. कितना बड़ा पैकेट है, किस रेट से आप भेज रहे हैं, पता लग जाएगा, आपने भेज दिया, है ना। तो मैं साथ साथ आपको रियलाइज कराता चलता हूँ। तो ये ट्रांसमिशन क्या, मान लीजिए पैकेट आ गया लाइन के ऊपर, then propagation delay of the data, फिर ये डेटा धीरे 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 जा रहा है। अच्छा मैं तो ट्रांसमिशन करके बैठ गया हाथ पे हाथ रखे एज अ सेंडर, मैं तो कुछ नहीं कर रहा ना, मैं तो वेट कर रहा हूँ अब ये जाएगा, ये पहुंच गया सर।
जैसे ही पहुंचेगा रिसीवर के पास, ऐसा थोड़ी रिसीवर आप ही के इंतजार में बैठा है, हो सकता है वो कुछ और कर रहा हो। तो एक आइडिया हम और मान के चल रहा है, क्यूइंग डिले। आमतौर पे इसको डिस्कस नहीं करेंगे ज़्यादातर क्वेश्चंस में, बट आप ऑप्शन मान के चलना, बोल दे consider that, uh, the receiver has a queuing delay standard of 2 millisecond, कि रिसीवर के पास एक क्यू लगी हुई है जिसमें 2 मिली सेकेंड का डिले तो लगता है, तो क्यूइंग डिले हो सकता है। उसके बाद रिसीवर का प्रोसेसिंग डिले, फिर रिसीवर पहले लाइन में लगा के इसको लिया, फिर रिसीवर ने उसको प्रोसेस किया, प्रोसेसिंग डिले लगा। अब रिसीवर एक्नॉलेजमेंट सेंड करेगा, तो एक्नॉलेजमेंट का transmission time, so transmission time for acknowledgement, और फिर जितना टाइम जाने में लगा था प्रोपगेशन उतना ही टाइम वापस आने में भी लगेगा, then propagation time of acknowledgement. तो कोई आपसे बोले टोटल कितना टाइम लगता है, सर इतना टाइम लगता है। Transmission time of the frame, then frame का propagation, then queuing delay, then processing delay, then acknowledgement का transmission time and then again the propagation delay. हालांकि आमतौर पे होता क्या है, जब न्यूमेरिकल्स आप देखते हैं, ये जो दोनों डिलेज हैं, क्यूइंग डिले और प्रोसेसिंग डिले, इनको आमतौर पे नेग्लेक्ट कर देते हैं। न्यूमेरिकल बच्चे के लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं करना चाहते और मान के चलते हैं फिलहाल इसे इग्नोर कर दो। जब आप इसको इग्नोर करोगे, जैसा मैंने वही यहाँ पर लिखा, तो अब इस फॉर्मूले में सिर्फ चार चीज़ें बचती हैं, यानी कि जो हमारा फ्रेम है उसका transmission time, then propagation, acknowledgement का ट्रांसमिशन एंड प्रोपोगेशन। अगला आर्ग्यूमेंट क्या है जो आमतौर पे फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए करते हैं, एक्नॉलेजमेंट का साइज बहुत छोटा होता है, काइंड ऑफ नेग्लिजिबल है ना, तो आमतौर पे उसको भी इग्नोर कर देते हैं। अब अगर उसको भी आप इग्नोर कर दोगे तो फॉर्मूला फर्दर सिंप्लीफाई के होके क्या हो जाएगा, सिर्फ डेटा का transmission, then propagation and then जो एक्नॉलेजमेंट है उसका प्रोपोगेशन। अभी प्रोपोगेशन से फर्क नहीं पड़ता कि वो you know data का है या एक्नॉलेजमेंट का, प्रोपोगेशन टाइम तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है, तो इन दोनों को सेपरेटली कंसीडर करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं, total time is the transmission time of the data plus two into T P, because वो स्टैंडर्ड है तो मैं लिख भी नहीं रहा कि भाई वो डेटा का है या एक्नॉलेजमेंट का है। तो ये सर हमारे लिए एक स्टैंडर्ड फार्मूला हो जाता है, टोटल टाइम कितना लगता है। आमतौर पे एक टर्म और आपने सुनते होंगे राउंड ट्रिप टाइम, ये बाद में काम आएगा, which is considered as two into T P, आने जाने का time, that is called round trip time. फिलहाल इसकी यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, ये टोटल टाइम हमने कैलकुलेट कर लिया। अब बात आ जाती है एफिशिएंसी की। एफिशिएंसी कैसे कैलकुलेट करें सर, एक बात मुझे बताओ, किसी भी सिस्टम के अंदर, मैं तो नेटवर्क्स की खैर बात कर रहा हूँ, इररेस्पेक्टिव किसी भी सिस्टम के अंदर what is efficiency, it is useful time divide by total time. जितना समय मैंने काम किया और जितना टोटल सिस्टम टाइम एक्टिव था, that is called efficiency. तो यहाँ पर अगर इस चीज़ को मैं आपसे पूछूं मैंने कितने समय काम किया? सर मैंने तो ट्रांसमिशन के वक्त ही काम किया ना, एज सेंडर, जब मैं डेटा रियली में ट्रांसमिट कर रहा था, बाकी समय तो मैं वेट कर रहा था। तो मेरा यूजफुल टाइम क्या हुआ सर? मेरा यूजफुल टाइम हुआ ट्रांसमिशन टाइम। अब क्योंकि एक्नॉलेजमेंट तो इग्नोर कर दिया तो ये फ्रेम का ही ट्रांसमिशन टाइम है ऑब्वियसली। और टोटल टाइम कितना लगा? यही transmission time plus two into propagation time, जो जाने आने में टाइम लगा। मैं वेट कर रहा हूँ क्योंकि आपने मुझे बोला एक बार में एक ही पैकेट एक ही फ्रेम भेजोगे, जब तक उस, उसका एक्नॉलेजमेंट नहीं आ जाता वेट करोगे। ये कहानी हो गई सर। इसको क्या कर सकते हैं, आमतौर पे लोग क्या करते हैं, दोनों ऊपर और नीचे डिवाइड कर देते हैं पूरे सिस्टम को टी टी से। तो इधर भी डिवाइड किया and plus two into this T P by T T इधर भी कर दिया। Now this will be one, this will be one, तो ये क्या हो जाएगा one upon one plus two T P by T T. Yes, इसको क्या करते हैं अलग से T P by T T is equals to alpha, एक वैल्यू मान लेते हैं ताकि फॉर्मूला थोड़ा सा और सिंप्लीफाइड दिखे। तो उस केस में बताइए एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, one upon one plus two alpha, और ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन जाता है alpha is T P by T T, जिसे देख के आप डर रहे हो तो यार ये क्या कहानी, ये कहाँ से आया, इसकी क्या लॉजिक है। भाई बहुत सिंपल लॉजिक है। पहले आप अगर आइडिया समझोगे, रिजॉल्व करते आओगे तो और ऑब्वियसली यहाँ तक आ सकते हो। एक और बात, अगर किसी क्वेश्चन में बोल दिया consider this processing delay, consider queuing delay और एक्नॉलेजमेंट का टाइम है, ऐसा हो सकता है कभी कभी बोले एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हैं, उस केस में ये फॉर्मूला फेल हो जाएगा, क्योंकि ये फॉर्मूला क्या मान के चल रहा है कि मैं ये तीनों के तीनों पॉइंट्स इग्नोर कर रहा हूँ, है ना। अगर ये कंसीडर करने को बोले तो फिर फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं करना, फिर तो टोटल इस तरह से टाइम आप कैलकुलेट करो, वैल्यू भरो और आंसर निकालो, है ना। ये इसकी कहानी है, ये पूरी कैलकुलेशन मैंने आपको करके दिखाई। फाइनल बात कभी-कभी क्या हो सकती है, बोलेगा फाइनल थ्रूपुट बताओ, आपका एक्चुअल स्पीड क्या आया। तो थ्रूपुट क्या है, जो भी एफिशिएंसी आपने निकाली, फॉर एग्जांपल कैलकुलेट करके एफिशिएंसी I let me से point five, one by two, bandwidth for example है वन एम बी पी एस की, तब आपका थ्रूपुट क्या हो गया point five M B P S, isn't it. या इसको टेन मान लो, आप ज़्यादा अच्छे से रियलाइज कर पाओगे। मैक्सिमम बैंडविड्थ टेन एमबीपीएस का था, लेकिन हम क्योंकि फिफ्टी परसेंट यूटिलाइज कर पा रहे हैं तो हमारे केस में भी कितना रह गया सर, हमारे केस में अभी रह जाएगा फाइव एम बी पी एस। तो ये पूरी की पूरी कहानी है Sliding Window protocol की, जिसका पहला वर्जन था। तो मेरे ख्याल से वन बाय वन पूरी बात आपने ऑब्जर्व की है ना। Stop and Wait ने कैसे काम किया, क्या क्या वो प्रॉब्लम्स रिजॉल्व कर रहा है, तो सर वो रिसीवर के हकों का ध्यान रख रहा है, रिसीवर ओवरवेल्म ना हो जाए, जब तक एक्नॉलेजमेंट नहीं भेजता तब तक अगला हम भेज ही नहीं सकते, तो सेंडर को हमने लिमिट कर दिया। सीक्वेंस नंबर का पूरा गेम आपको बता दिया, न्यूमेरिकली कैसे कैलकुलेशन करना है वो पूरा बता दिया, एंड then formula derivation, वो पूरा एफिशिएंसी का फॉर्मूला हमने कैलकुलेट कर लिया। इसके ऊपर दो चार क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको और ज़्यादा कॉन्फिडेंट आ जाएगा। वीडियो पसंद आ रही हो, कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो इसको लाइक करिएगा, कमेंट करके मुझे बताइए कोई भी फीडबैक हो कि मैं पढ़ रहा होता हूँ इंडिविजुअली, है ना, कि सर इसमें ये ज़्यादा चाहिए, ये कम चाहिए, कौन सा टॉपिक चाहिए, बेल आइकन दबाओ ताकि डेली जो भी वीडियो का अपडेट्स है वो आप तक पहुँचे। भगवान आप सभी को खुश रखे।